Good morning students, I am Manisha Sharma from Warriors Defence Academy Ambala Cantt. आज मैं आपके लिए LCM और HCF का एक चैप्टर लेके आई हूँ, जिसके क्वेश्चंस अक्सर एग्ज़ाम में देखने को मिलते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। पहले हम ये करते हैं, फिर इसके आगे आपको असाइनमेंट भी आज मैं एक दूंगी आपको। तो चलिए पहले हम LCM HCF करते हैं। इसका आपको बेसिक समझना बहुत ज़रूरी है। अगर बेसिक आए आएगा तो ही आप आगे इसके क्वेश्चंस जो हैं वो अटैम्प्ट कर पाएंगे। तो LCM इसका नाम से ही क्लियर है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, जिसको हम हिंदी में ल स व बोलते हैं, लघुत्तम समावर्तक। दोनों इकट्ठे स्टार्ट कर लेते हैं। HCF जिसको हम बोलते हैं म स व, महत्तव समावर्तक, least common multiple, least common multiple. इधर है highest common factor, highest common factor. तो पहले LCM की बात करते हैं। LCM जो है वो क्या है, कोई नंबर ले लेते हैं दस, बीस और चालीस का LCM पता करें। LCM में क्या होता है कि इसका जो मीनिंग है वो क्या है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। सबसे छोटा जो इसका गुणज है वो कौन सा है, जो इनसे दस से भी और बीस से भी और चालीस से भी वो पूरा पूरा विभाजित मतलब डिवाइड हो जाए। तो आपने यहाँ पे LCM में क्या लेना है, वो नंबर लेना है जो दस से भी डिवाइड हो जाए, बीस से भी हो जाए और चालीस से भी हो जाए। तो वो नंबर जो है आप कैसे पता करते हो, आप इन तीनों को इकट्ठा रख लेते हो, दस, बीस और चालीस, और फिर आप उसको अभाज्य संख्याओं से चलाते हैं। सबसे पहले दो से करेंगे, दो पंजे दस, दो दस बीस, दो बीस चालीस। फिर चलाएंगे, दो पे जा रहा है, दो पाँच नहीं जा रहा है उसको ऐसे ही उतार लेंगे, दो पंजे दस, दो दस बीस। फिर ये दो पे जा सकता है, दो पाँच पाँच और पाँच। फिर पाँच पे चलाएंगे, वन वन वन। तो अब आप देखिए कि इधर जो नंबर आ रहे हैं, इधर जो डिजिट्स आ रहे हैं वो क्या हैं, अभाज्य संख्याएं हैं, प्राइम नंबर्स हैं। तो यहाँ पे हमेशा प्राइम नंबर्स ही आएंगे। तो अब हम इनको गुणा कर देते हैं, दो दूनी चार दूनी आठ, आठ पंजे चालीस। तो आपका जो लघुत्तम क्या आ गया? चालीस। और चालीस जो ऐसा नंबर है जो दस से भी विभाजित हो रहा है और बीस से भी हो रहा है और चालीस से भी हो रहा है, तो इसका जो LCM है वो क्या आएगा? चालीस। HCF, HCF जो है, अब हम HCF करेंगे, कोई नंबर ले लेते हैं दस, बारह और साठ। इसमें जो है, इसमें क्या था कि वो नंबर लेना था जो दस से भी डिवाइड हो जाए, बीस से भी और चालीस से भी। इसमें वो नंबर लेना है जो दस को भी डिवाइड करे, बी बारह को भी डिवाइड करे और साठ को भी डिवाइड करे। इसके HCF जो हम फाइंड करते हैं, इसके दो मेथड हैं। एक तो है गुणनखंड विधि, गुणनखंड विधि, और दूसरा है भाग विधि। मैं दोनों मेथड से आपके आपको करके दिखाऊंगी। गुणनखंड विधि से करते हैं, उसमें क्या करते हैं हम अकेले अकेले का करते हैं, दस, बारह और साठ का, दस, बारह और साठ का। इधर चलाते हैं, दो, दो पाँच दस, पाँच एकम पाँच, दो छः के बारह, दो तीन छः, तीन एकम तीन, दो तीस, दो पंद्रह, तीन पाँच पंद्रह, पाँच और एक। देखिए सारे जो इधर जो अंक आ रहे हैं वो अभाज्य संख्याएं आ रही हैं। मैंने कल बताया था आपको अभाज्य संख्याएं क्या होती हैं। तो दस के जो गुणनखंड आए हैं वो क्या है उनको लिख लीजिए। बारह के दो गुणा दो गुणा तीन और साठ के दो गुणा दो गुणा तीन गुणा पाँच। अब क्या करेंगे हम, इसमें से वो फैक्टर, वो गुणनखंड लेंगे जो तीनों में है, जो तीनों में है। दो है, यस लिख लेंगे। अब पाँच है, पाँच इन दोनों में, इसमें तो है लेकिन इसमें नहीं है तो मैं नहीं ले सकती उसको, तो इसलिए तीन भी नहीं ले सकती, तीन इसमें है, इसमें है, इसमें नहीं है, तो तीन मैं नहीं ले सकती, इसलिए हम। अच्छा, दूसरी जो विधि है वो क्या है, भाग विधि। भाग विधि से भी मैं आपको करके दिखा देती हूँ। भाग विधि में क्या होता है, दस बारह साठ, उसमें आपने सबसे पहले बड़ा नंबर अंदर रखिए, कोई भी रख सकते हैं लेकिन सबसे पहले बड़ा रख लीजिए, उससे छोटे से उसको भाग दे दीजिए। बारह पाँचे साठ, लेकिन ये तो पूरा पूरा चला गया यहाँ पे। इसमें ये होता है कि ये तीनों एक एक बार अंदर आने चाहिए, ठीक है। अब बारह को अंदर रख लेती हूँ मैं और दस से भाग कर देती हूँ, दस एकम दस, दो माइनस करेंगे, दो आएगा, फिर दस को अंदर, उससे पीछे वाला अंदर, दो पंजे दस। अब आप देखिए कि तीनों नंबर जो हैं वो अंदर आ चुके हैं और जिसको हमने लास्ट टाइम भाग किया जिसके साथ, वही नंबर आपका क्या होगा, HCF। तो इसमें भी वही दो आया है, इसमें भी वही दो। ये तो हो गई भाग विधि और ये हो गई गुणनखंड विधि। तो HCF हमने ये दोनों मेथड से नहीं करना है, ये बहुत लॉन्ग मेथड है, लेकिन समझ आपको आने चाहिए, ठीक है। कई बार होता है कि कई बार ट्रिक जो है वो भूल जाती है हमें पेपर में, लेकिन हमें ट्रिक से करना है इसको। ट्रिक से भी बहुत इजी है। वो कैसे करेंगे हम, वो मैं आपको बताती हूँ। HCF करने की शॉर्ट ट्रिक, दस, बारह और साठ। इसमें एक शर्त है फ्रेंड्स, देखो इसमें क्या करना है, आपने तीनों को एक साथ अंदर रखना है, जैसे हम LCM करते हैं। LCM में तो ये होता है कि हम अगर कोई नंबर नहीं गया तो हम उसको ऐसे ही उतार लेते हैं। इसमें नहीं करना है, इसमें शर्त ये है आपकी कि ये तीनों नंबर जो हैं ये एक ही टेबल पे जाने चाहिए, एक ही टेबल पे जाने चाहिए। इसी मेथड से हम करेंगे हमेशा HCF। तो इसमें आपको देखने से ही कई बार पता चल जाता है, कई नंबर ऐसे आते हैं, छोटे-छोटे नंबर होते हैं और हमें देखने से ही पता चल जाता है कि इसका HCF क्या होगा, करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो देखिए दस, बारह और साठ जो है, पीछे इसके ज़ीरो है, इसके टू है, तो ज़ीरो है तो आपको पता चल गया होगा कि ये टू पे तो जाएगा ही जाएगा, ये तीनों नंबर टू पे जाएंगे ही जाएंगे क्योंकि इवन नंबर है, सम संख्याएं हैं। दो पंजे दस, दो छः के बारह और दो तीस साठ। अब देखिए, अब पाँच और तीस जो हैं वो पाँच पे जा रहे हैं लेकिन छः नहीं जा रहा, ठीक है। अगर छः और तीस जाते हैं तो पाँच नहीं जा रहा दो पे, तो इसलिए हम यहीं छोड़ देंगे इसको। तो आंसर आपका क्या, ठीक है। अब कोई और ले लेते हैं हम, आठ, बारह और चौबीस। अब इसका HCF try करते हैं बाय शॉर्ट ट्रिक। तीनों नंबर एक साथ रखेंगे, दो से चलाएंगे क्योंकि दो तीनों दो पे जा रहे हैं, दो चौके आठ, दो छः बारह, दो बारह चौबीस। फिर दो पे चलाएंगे क्योंकि जा रहे हैं, तब तक चलाते रहना है जब तक तीनों एक ही टेबल पे जा रहे हैं। दो दूनी चार, दो तीन छः, दो छः के बारह। अब मैं यहीं छोड़ दूंगी इसको। क्यों छोड़ दूंगी? क्योंकि अगर ये दो पे जा रहे हैं तो ये नहीं जा रहा, अगर ये तीन पे जा रहे हैं तो ये नहीं जा रहा, तो यहीं ये छोड़ देना है और इनको कर दो गुणा।
दो दूनी चार। तो जो चार जो है वो क्या है आया आया है आपका HCF ठीक है? तो ये है शॉर्ट ट्रिक। एक क्वेश्चन ऐसा आता है कि आपको नंबर दे दिए जाएँगे आठ, दस और पंद्रह। अब मैंने क्या बोला है आपको, ये तीसरी एग्जांपल ले रही हूँ मैं। तो इसमें क्या है, मैंने क्या बोला है आपको कि तीनों ही एक टेबल पे जाने चाहिए, लेकिन इसमें तो अगर ये दो दो पे जा रहे हैं तो ये नहीं जा रहा, शुरू में ही कोई कॉमन जो फैक्टर नहीं है इसका, तो अगर ये पाँच पे जा रहे हैं तो ये नहीं जा रहा। तो इसमें क्या करेंगे हम, इसमें आपका देखने से ही आपको पता चल जाएगा कि इसका HCF कितना होगा, वन। तो ऐसी संख्याएँ जिसका कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो आप देखने से ही उसको पहचान जाओगे कि इसका HCF जो है वो वन होगा। ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो HCF जो है इसका क्या होगा, वन, जिसका कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। तो चलिए अब हम इनके जो हैं आगे टाइप्स करते हैं, कैस किस तरह के आपको जो ये जो है सम आते हैं इसमें HCF और LCM की टाइप्स करते हैं आगे। फर्स्ट टाइप का जो सम है वो क्या आएगा आपको, जैसे आपको वो फ्रैक्शन में दे देंगे, आठ बटे दस, पाँच बटे पन, पाँच बटे बारह, पाँच बटे पन, पाँच बटे बारह और तीन बटे चौबीस का ल स व पता करें, ल स व पता करें। तो इसमें ल स व पूछा है, इसमें आपने ये ध्यान रखना है कि जो पूछ रहा है तो आप क्या करोगे इसमें ल स व पता करने के लिए आठ, पाँच और तीन का आप क्या करोगे, ल स व। दस, बारह और चौबीस का आप क्या कर दोगे, म स व। इसमें अपनी बात आपने ऊपर रखनी है, अपनी बात मतलब जो उसने पूछी है वो अपनी बात है, अपनी बात को हमेशा आपने क्या रखना है, ऊपर रखना है। जो पूछा जाए उसको ऊपर रखना है, उससे उल्टा HCF जो है वो नीचे। अगर वो यहाँ पे HCF पूछता, म स व पूछा जाता तो आपने म स व ऊपर करना था, ऊपर वालों का म स व करना था और नीचे वालों का ल स व करना था। तो अपनी बात हमेशा ऊपर।
तो अब आप आठ, पाँच और तीन का ल स व पता कर दोगे और दस, बारह, चौबीस का क्या कर दोगे? म स व। ठीक है? वो आपने करना है अब इसको ट्राई। ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन जो है वो क्या है, आपको पॉइंट्स में दे देंगे। ज़ीरो पॉइंट नौ, zero point one eight, zero point zero two seven का म स व पता करें। तो जो दशमलव में दे रखा है तो दशमलव हटा लीजिए इसके। नौ बटे दस पॉइंट के बाद एक डिजिट है, दस पॉइंट के बाद दो डिजिट है, ठीक है, अठारह बटे सौ पॉइंट के बाद तीन डिजिट है, सताईस बटे हज़ार का म स व पता करना है। देखो वही क्वेश्चन नहीं बन गया ये फ्रैक्शन वाला, भिन्न वाला। तो इसमें मैंने अभी आपको बताया कि अपनी बात को हमेशा क्या रखना है, ऊपर रखना है। अब नौ अठारह सताईस का आप क्या करोगे, म स व पता करोगे। दस सौ और हज़ार का क्या करोगे, ल स व पता कर दोगे। तो चलिए एक बार इसको कर लेते हैं। नौ अठारह सताईस का, नौ अठारह सताईस का म स व बटे दस सौ और हज़ार का हम क्या करेंगे, ल स व। अब देखो इसमें देखने से ही पता चल रहा है म स व वो कौन सा नंबर है जो बड़े से बड़ा नंबर है, जो नौ से नौ को भी विभाजित कर रहा है, अठारह को भी कर रहा है, सताईस को भी कर रहा है। ठीक है, तो आपको देखने से ही पता चल गया होगा वो नंबर है नौ। करने की भी जरूरत नहीं है। नौ जो है नौ से भी डिवाइड हो रहा है। ठीक है, नौ जो है वो अठारह को भी डिवाइड कर रहा है और नौ जो है वो सताईस को भी डिवाइड कर रहा है। तो इसका म स व कितना आ गया, नौ। इसमें ल स व में क्या होता है, सबसे बड़ी टर्म देख लीजिए आप, दस सौ हज़ार में से सबसे बड़ी टर्म कौन सी है, हज़ार। हज़ार जो है वो सौ से भी डिवाइड होता है और दस से भी डिवाइड होता है। तो इसका ल स व कितना आ गया, हज़ार। तो इसको दशमलव में कैसे लिखेंगे, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो नौ। तो ये क्या आ गया इसका H C F. H C F उसने पूछा था। ठीक है, तो ऐसे फ्रैक्शन वाले जो सम होंगे आप उनको ऐसे ट्राई करोगे। नेक्स्ट जो टाइप है इसकी वो कैसे आती है, उसमें आपसे पूछा जाएगा, क्वेश्चन आएगा दो की तीन, दो की चार, दो की आठ, दो की बारह, दो की पावर सात का ल स व ज्ञात करें।
इसमें आप एक बात समझो कि जो ल स व होता है, ऐसे घात में आपको दिए जाएं नंबर्स, तो आपने सबसे बड़ी घात देखनी है। LCM में क्या देखना है? सबसे बड़ी घात। सबसे बड़ी घात वाला नंबर जो होगा वो क्या होगा? LCM। तो इसमें सबसे बड़ी घात क्या है? दो की बारह, तो वही आपका क्या हो गया? LCM। ठीक है, इसी प्रकार अगर HCF वो पूछ लेते, HCF में क्या करना है? सबसे छोटी घात, सबसे छोटी घात वाला क्या होता है? HCF, म स व। तो इसमें से सबसे छोटी घात क्या है? दो की तीन, तो ये आपका क्या हो गया? म स व। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं इस टाइप का। हम्म, अगर वो यही क्वेश्चन को पावर्स आपको नेगेटिव दे दे तो कैसे करना है? दो की, चलिए कोई और क्वेश्चन लेते हैं। दो की पावर चार, दो की पावर आठ माइनस, चलिए कोई और क्वेश्चन लेते हैं। दो की पावर चार, दो की पावर आठ माइनस आठ, दो की पावर माइनस दस, दो की पावर माइनस तीन का LCM तथा HCF पता करें। LCM में मैंने क्या बोला है? सबसे बड़ी घात लेनी है आपने। तो नेगेटिव पावर्स में क्या होएगा, जो नेगेटिव नंबर्स होते हैं उसमें से जो सबसे आपको छोटा दिख रहा होता है वो सबसे बड़ा होता है। तो जैसे सबसे छोटा तीन है लेकिन पावर्स इसमें नेगेटिव है, तो सबसे बड़ा कौन सा होएगा? दो की पावर माइनस तीन। ठीक है, HCF में क्या है, जो पावर्स नेगेटिव में आपको सबसे बड़ी दिखाई दे रही है वो सबसे छोटी होती है। दो की पावर माइनस दस इसका क्या होएगा? HCF। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं, वो थोड़ा सा अलग होगा इससे। वो कैसे आएगा? दो की पावर दो, दो, तीन की पावर तीन, चार, दो की पावर तीन, तीन, चार की पावर दो, दो की पावर तीन, तीन की पावर दो, चार की पावर तीन का एक पाँच ले लो, का ल स व पता करें, ल स व पता करें। तो ल स व में मैंने आपको बताया है कि सबसे बड़ी घात देखनी है। ये क्वेश्चन जो है आपका दो, तीन, चार और पाँच में है, तो इसमें तीन टर्म्स में ये लिखा हुआ है, एक टर्म ये है, एक ये है और एक ये है। तो आपने दो की सबसे बड़ी घात देखो कौन सी है, दो की पावर तीन, LCM पता करेंगे, दो की पावर तीन, तीन की पावर देख लो सबसे बड़ी कौन सी है, तीन की तीन, चार की सबसे बड़ी पावर कौन सी है, चार की तीन, और पाँच की सबसे बड़ी पावर पाँच एक ही है तो पाँच आ जाएगा। तो ये आपका आंसर होगा। ठीक है, इसमें क्या किया है मैंने, सबसे बड़ी पावर देखी है दो की, फिर तीन की, फिर चार की और पाँच की। इसी तरह HCF करेंगे हम। HCF में दो शर्तें हैं, इसमें आपने छोटी घात देखनी है, छोटी घात देखनी है और कॉमन नंबर देखना है, कॉमन नंबर देखना है, कॉमन नंबर देखना है। इसमें सिर्फ एक ही देखा था हमने, बड़ी घात देखी थी, इसमें छोटी घात देखनी है और कॉमन नंबर देखना है। छोटी घात मतलब दो की सबसे छोटी घात कितनी है, सबसे दो की दो, और तीन की सबसे छोटी घात कौन सी है, एक, ठीक है, तीन। चार की सबसे छोटी घात कौन सी है, देखो चार सब में है, तीन सब में था मैंने लिया, ठीक है, दो सब में था तो मैंने लिया, तो चार जो है वो सब में है, यस है, और चार की सबसे छोटी घात चार है। पाँच, पाँच मैं ले नहीं सकती इसमें, इसमें मैंने लिया था, LCM में मैंने लिया था, क्योंकि इसमें पाँच जो था वो आ, इसमें पाँच मैंने ले, LCM में मैंने लिया था, लेकिन इसमें मैं नहीं ले सकती क्योंकि इसमें कॉमन नहीं है तीनों में, क्योंकि इसमें शर्त मैंने ये बताई है आपको कि कॉमन होना चाहिए, तो इसलिए पाँच हम इसमें नहीं लेंगे, तो इसका HCF जो है वो इतना आएगा, ठीक है। तो आज के लिए हमारा इतना ही है। ये आप ध्यान से इनको देखिए मेरे वीडियो को, और आगे मैं आपको एक असाइनमेंट देती हूँ, इसको आपने ट्राई करना है। तो ये है आपकी असाइनमेंट आज की। इसमें थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ, इसमें जो मैंने ये हाईलाइट कर रखा है तो ये आपके आंसर्स हैं, ठीक है। तो आप ट्राई इसको ज़रूर करना आप एक बार। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, बारह, छत्तीस और एट्टी फोर का म स व मीन्स HCF पता करें, ठीक है। तो HCF मैंने आपको बताया है कैसे करना है, वही शॉर्ट ट्रिक से करिएगा। दस, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस, पच्चीस, पैंतीस और चालीस का LCM पता करें, तो LCM भी आपने करना है, वैसे ट्राई करके देखना है। और ये फ्रैक्शन वाला क्वेश्चन है, फ्रैक्शन में आपको मैंने बताया था कि ऊपर वालों का अपनी बात आपने ऊपर रखनी है, LCM पूछा गया है तो उसको ऊपर रखना है, जो पूछा जाए उसको ऊपर रखना है। दो, चार, आठ का आपने LCM पता करना है। फिर नीचे वालों का क्या करना है, HCF, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन पे HCF पूछ रहा है तो अपनी बात आपने ऊपर रखनी है, मीन्स HCF को आपने ऊपर रखना है। HCF जो है सोलह, चार और चौबीस का करोगे और जो LCM है वो नीचे वालों का करोगे, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन में पावर्स नेगेटिव्स दे रखी हैं, आपने देखना है कि LCM में कौन सी घात लेनी होती है और ट्राई करना है, ठीक है। म भी करना है और ल भी फाइंड करना है, ठीक है। दोनों के आंसर्स मैंने दे रखे हैं, तो आप इसको ज़रूर देखिएगा मेरी वीडियो को और ट्राई करके देखिएगा। Thank you, have a nice day.